हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। आज हमारी उत्तराखंड परीक्षा वाणी MCQ सीरीज का पंद्रहवा पार्ट है और आज हम इस वीडियो में उत्तराखंड की जल विद्युत परियोजनाओं को MCQ के रूप में देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, जोशियारा से धरासू तक विद्युत परियोजना हेतु जल ले जाने के लिए निर्मित 16 किलोमीटर लंबी भूमिगत सुरंग स्थित है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, भगीरथ नदी पर। भगीरथ नदी पर 16 किलोमीटर लंबी भूमिगत सुरंग स्थित है। अगला क्वेश्चन है, राज्य में दूसरे राज्यों या केंद्र द्वारा स्थापित जल विद्युत परियोजनाओं से रॉयल्टी के रूप में कितना विद्युत मिलता है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, बारह प्रतिशत। यदि उत्तराखंड में कोई अन्य स्टेट या केंद्र द्वारा जल विद्युत परियोजना स्थापित की जाती है तो वह उत्तराखंड को बारह प्रतिशत रॉयल्टी के रूप में बिजली प्रदान करती है। अगला क्वेश्चन है, किसाऊ बांध उत्तराखंड के किस जनपद में स्थित है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, देहरादून में। देहरादून की टोंस नदी के ऊपर किसाऊ बांध स्थित है। अगला क्वेश्चन है, भारत और किस अन्य देश के साथ महाकाली नदी संधि है? इसका सही आंसर होगा option number C, Nepal. Bharat और नेपाल के बीच महाकाली नदी संधि है और यह संधि उन्नीस सौ छियानवे में होती है। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड अक्षय ऊर्जा विकास अभिकरण उरेडा का मुख्यालय है। इसका वर्तमान में मुख्यालय देहरादून में है, जबकि जब उरेडा की स्थापना हुई थी उस समय इसका मुख्यालय अल्मोड़ा जिले में स्थित था। अगला क्वेश्चन है, टिहरी डैम विश्व का चौथा सबसे ऊंचा डैम है, जबकि एशिया में यह है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, प्रथम स्थान पर। अगला क्वेश्चन है, कोटेश्वर बांध का निर्माण किस नदी पर किया जा रहा है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, भगीरथ नदी पर। भगीरथ नदी पर कोटेश्वर बांध बन रहा है। अगला क्वेश्चन है, टिहरी परियोजना का 1000 मेगावाट का प्रथम चरण चालू किया गया। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, 2006 में। अगला क्वेश्चन है, टिहरी जलाशय स्वामी रामतीर्थ सागर का क्षेत्रफल है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, बयालीस वर्ग किलोमीटर। स्वामी रामतीर्थ इसका आधिकारिक नाम है, जबकि इसका एक अन्य नाम भी है जिसका नाम जो है सुमन सागर, इसको सुमन सागर भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, राज्य ऊर्जा नीति के तहत कितने मेगावाट तक के परियोजनाओं को लघु परियोजना श्रेणी में रखा गया है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, 25 मेगावाट। 25 मेगावाट की परियोजना को लघु परियोजना श्रेणी में रखा गया है। अगला क्वेश्चन है, राज्य स्तरीय ऊर्जा पार्क स्थित है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, देहरादून में। अगला क्वेश्चन है, नानक सागर किस जनपद में है? इसका सही आंसर होगा option number C, Udham Singh Nagar में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा एक सुमेलित नहीं है? ऑप्शन देखते हैं, लोहारी नागपाला परियोजना उत्तरकाशी में है, विष्णु प्रयाग परियोजना रुद्रप्रयाग में नहीं है, यह अलकनंदा नदी पर है जो कि चमोली जनपद में है। मनेरी वाली परियोजना उत्तरकाशी में है और सप्तेश्वर परियोजना है यह पिथौरागढ़ में। तो ऑप्शन नंबर बी सुमेलित नहीं है। अगला क्वेश्चन है, टिहरी परियोजना में सहयोग हेतु रूस से समझौता हुआ था। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ छियासी में। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार की 400 मेगावाट की विष्णु प्रयाग जल विद्युत परियोजना चमोली जिले में किस नदी पर है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी अलकनंदा नदी पर। अलकनंदा नदी पर ही विष्णु प्रयाग है, तो विष्णु प्रयाग जल विद्युत परियोजना चमोली जिले में अलकनंदा नदी पर स्थित है। अगला क्वेश्चन है, राज्य एवं उत्तर भारत की प्रथम जल विद्युत परियोजना बनाई गई। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी मसूरी में, और यह 1907 में बनाई गई थी। इसका नाम है गलोगी जल विद्युत परियोजना, जो कि मसूरी में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, राज्य की सर्वाधिक क्षमता वाली कृत्रिम झील है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी कोठार में। कोठार में राज्य की सर्वाधिक क्षमता वाली कृत्रिम झील है। अगला क्वेश्चन है, राज्य की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी टिहरी जल विद्युत परियोजना। यह 2400 मेगावाट की परियोजना है। अगला क्वेश्चन है, निम्न जल विद्युत परियोजनाओं व जिलों में कौन सम्मिलित नहीं है? ऑप्शन देखते हैं, पथरी परियोजना हरिद्वार में है, चीला परियोजना पौड़ी पौड़ी में है, खटीमा परियोजना उधम सिंह नगर में है, जबकि ढालीपुर परियोजना टिहरी में नहीं है, यह देहरादून जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, निम्न जल परियोजना व नदियों में कौन सम्मिलित नहीं है? ऑप्शन देखते हैं, टनकपुर परियोजना शारदा नदी पर है, छिबरो परियोजना टोंस नदी पर है, खेदरी परियोजना यमुना नदी पर, जबकि चीला परियोजना यह रामगंगा पर नहीं है, यह गंगा नदी पर स्थित है। तो ऑप्शन नंबर डी सुमेलित नहीं है, ऑप्शन नंबर डी सुमेलित नहीं है। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड का सबसे ऊंचा बांध है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी टिहरी बांध। यह उत्तराखंड का सबसे ऊंचा बांध है। अगला क्वेश्चन है, गलत युग्म का चयन कीजिए। ऑप्शन देखते हैं, टिहरी डैम भगीरथ और भिलंगना नदी पर है, किसाऊ बांध टोंस नदी पर है, कोटेश्वर बांध सरयू नदी पर है। यह ऑप्शन गलत है, कोटेश्वर बांध भगीरथी नदी पर स्थित है, लखवाड़ डैम यमुना नदी पर। तो ऑप्शन नंबर सी सुमेलित गलत है। और अगला क्वेश्चन देखते हैं, टिहरी हाइड्रो इलेक्ट्रिकल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन की स्थापना हुई थी। यह टी एच डी सी के बारे में पूछ रहा है, तो इसकी स्थापना 1988 में होती है। अगला क्वेश्चन है, प्रदेश की सबसे बड़ी जल परियोजना है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए टिहरी परियोजना, जो कि भगीरथी और भिलंगना नदी के संगम पर है। अगला क्वेश्चन है, विष्णुगाड़ पीपल कोटी जल विद्युत परियोजना निम्न में से किस नदी पर विकसित की गई है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी अलकनंदा नदी पर। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड जल विद्युत निगम लिमिटेड स्थापित हुआ था। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी 9 नवंबर 2001 को। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड का प्रथम पावर हाउस कौन सा है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए गलोगी जल विद्युत प्लांट, और यह 1907 में मसूरी में स्थापित होता है। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।